हालई में यए खबर साबने आई है कि बिग बॉख सिकष्ट्रिंग के लिए शो के होस्ट सर्मान खान तक ये तक जा रहा था कि सर्मान खान और मेकर्स के बीच में लगाताः फिजट को ले कर बात्चीद चल रही है और अगर डील फिक्स नहीं होती तो सलमान शायद ही इस सीजन को होस्ट करेंगे लेकिन अब बहुत बड़ी वाली राहत की बात सामने आई है और वो ये कि सलमान खांग आठ पिकमाउस के मेकर्स के बीच में डील हो गई है पकी और सलमान ही करने वाले हैं इस सीज को होस्ट लेकिन अगर आपको ये ही लग रहा है कि ये डील हजार करोड़ फीस पर ही आकर फिक्स हुई है तो जरा ठहर ये क्योंकि सलमान खांग हजार करोड़ पर नहीं माले है दरसल खबरे सामने आई है कि ये डील आभे पैसो पर फिक्स हुई है जिहां बिगबॉंस 16 क के फांग पेज दावा कर रहे हैं कि बिगबॉंस 16 को होस्ट करने के लिए सलमान खान आप हजार करोड़ नहीं बलकी पांसो करोड़ पे चार्ज करेंगे बता दे कि पिछलो सेजन होस्ट करने के लिए सलमान खान को 350 करोड़ पे दिये गए थे हाला कि इस मामरे पर अभी क अभी कुछ भी ऑफिशली तौर पर नहीं कहा है आपको बता दे कि आईफा के दौरान सरमान खान से सवाल किया गया था कि क्या वो इस साल भी बिग बॉस 16 होस्ट करेंगे इस बात कर जवाब देती हुए सर्मान खान ने कहा था हाँ बिलकुल यो तो हर सेजन में सर्मान ख का ही इंतजा रहता है सलमान को ही बिग बॉस में देखने की excitement रहती है लोगों में और इसी बस को देखते हुए और लोगों की excitement को देखते हुए मेकर्स हर सीजन सलमान खान को ही बतार होस्ट चुनते हैं बतार दे कि पिगमाउट 16 परदे पर जल्दी धमाल मचाने के लिए तैयार है सलमान खान के इस अपकमिंग शो के लिए कंटेस्टन्स की तलाश भी शुरू की जा चुकी है शो के लिए कई स्टार्स को अप्रोच किया गया है जिसमें टीवी की मशूर आप्रस दिव्या कत्रिपार्थी से लेकर कावेरे प्रियम का नाम तक शामिल है खबर है कि इस पार का सीजन 16 अक्टूबर से टेली कास्ट होगा हरा कि अब देखना ये है कि इस पार का सीजन पिछली तमाम सीजन से किस तरह से हट कर होगा